हेलो फ्रेंड्स, APNA KITCHEN में आपका स्वागत है। आज मैं सहजन की बहुत ही टेस्टी रेसिपी शेयर करने वाली हूँ। यकीन मानिए फ्रेंड्स, जिनको भी इस तरह से सहजन बनाकर सर्व करेंगे सब तारीफ़ करेंगे और उंगलियाँ चाटते रह जाएंगे। तो बिना देरी किए चलिए रेसिपी शुरू करते हैं। तो देखिए फ्रेंड्स, मैं 300 ग्राम सहजन ली हूँ। सहजन को अच्छे से छील करके और इस तरह से देखिए 2 से 2.5 इंच की दूरी पर कट कर ली हूँ। अगर आपको सहजन छीलने में प्रॉब्लम होती है तो मुझे आप कमेंट में लिख करके बताइएगा, मैं आपके लिए बहुत ही आसान तरीका लेकर के आऊँगी सहजन छीलने का। और ये देखिए फ्रेंड्स, मैं 2 मीडियम साइज़ के आलू को ऐसे कट कर ली हूँ, छील करके अच्छे से धो ली हूँ। उसके बाद मोटे मोटे टुकड़ों में कट कर ली हूँ। आलू ऑप्शनल है, अगर आपको नहीं पसंद है तो आप स्किप कर सकते हैं। अभी इनको साइड में रखेंगे और मसाले तैयार कर लेंगे। एक मिक्सी के जार में डालेंगे 1 चम्मच जीरा, 1 चम्मच धनिया, 1 चम्मच पीला सरसों। पीला सरसों की जगह पर आप काला सरसों भी ले सकते हैं। 10 से 12 छिली हुई लहसुन की कलियां, 1 इंच अदरक का टुकड़ा, 12 से 15 काली मिर्च के दाने, 3 हरी मिर्च और इसमें थोड़ा सा पानी डाल करके मसालों को पीस लेंगे और एकदम स्मूथ पेस्ट तैयार करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मसाले पीस चुके हैं और एकदम स्मूथ पेस्ट तैयार है। अब चूल्हे पर कढ़ाई रख देंगे, गैस ऑन करके इसमें डालेंगे 3 बड़ा चम्मच सरसों का तेल और तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। तेल गर्म होते ही इसमें डाल देंगे कटे हुए सहजन। गैस का फ्लेम हाई रखेंगे। हाई फ्लेम पर सहजन को तब तक फ्राई करेंगे जब तक कि सहजन के ऊपर गोल्डन लेयर ना आ जाए। फ्राई करते समय बार बार देखिए ऐसे मिक्स करते रहेंगे, चलाते रहेंगे। तो सहजन को ऐसे ही मत छोड़ दीजिएगा, नहीं तो नीचे एक ही तरफ से जल जाएंगे और चारों तरफ से अच्छे से फ्राई नहीं होंगे। तो ऐसे बीच बीच में मिक्स करते रहें, बार बार चलाते रहें। तो देखिए फ्रेंड्स, सहजन बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो गए हैं। आप देख सकते हैं इन पर गोल्डन लेयर आ गए हैं। तो बस सहजन को इतना ही फ्राई करना है। अब हम सहजन को निकाल लेंगे। तो ऐसे जाली वाले झारा पर जिससे हम पूड़ी तलते हैं उस पर निकाल देने से क्या होगा, जो भी इनमें एक्स्ट्रा तेल जो है वो निकल जाएगा ऐसे कढ़ाई में ही। तो सहजन को फ्राई करके बनाने से सहजन का कच्चापन निकल जाता है और सब्जी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। अब इसी तेल में कटे हुए आलू डाल देंगे और गैस का फ्लेम हाई ही रखेंगे। हाई फ्लेम पर आलू को भी डीप गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। फ्राई करते समय बार बार चलाते रहेंगे, मिक्स करते रहेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, आलू भी बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो गए हैं, ये देखिए। तो अब हम इनको भी निकाल लेंगे और गैस का फ्लेम इस टाइम एकदम लो रखेंगे। अब इसी बचे हुए तेल में डालेंगे आधा छोटा चम्मच पचफोरन यानी 5 मसालों का मिश्रण। आप चाहें तो पचफोरन के जगह पर आधा छोटा चम्मच सिर्फ मेथी के दाने भी डाल सकते हैं। पचफोरन चटकते ही डाल देंगे 2 मीडियम साइज़ का स्लाइस किया हुआ प्याज। गैस का फ्लेम इस टाइम हाई रखेंगे। प्याज को हाई फ्लेम पर डीप गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। फ्राई करते समय बार बार चलाते रहेंगे, मिक्स करते रहेंगे।
तो देखिए फ्रेंड्स, प्याज बिल्कुल अच्छे से फ्राई हो गए हैं, आप देख सकते हैं। अब हम इसमें डाल देंगे पीसे हुए मसाले जो हम लोग पीस करके रखे थे और जार में आधा कप पानी डाल करके धो लेंगे और डाल देंगे। अब हम इसमें डालेंगे आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर और आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च पाउडर। तो तीखा आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिएगा, जितना आपको तीखा पसंद हो, कम या ज़्यादा। और ध्यान रखिए हम लोग मसालों में हरी मिर्च पीसे हैं। अब इन सभी मसालों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इस टाइम गैस का फ्लेम मीडियम टू लो रखेंगे। मीडियम टू लो फ्लेम पर मसालों को पाँच से सात मिनट तक भूनेंगे और भूनते समय बार बार चलाते रहेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, मसालों को भूनते हुए मुझे मीडियम टू लो फ्लेम पर पाँच से सात मिनट हो गए हैं और आप देख सकते हैं मसालों से तेल सेपरेट हो रहे हैं। इसका मतलब मसाले बहुत ही अच्छे से भुन गए हैं। तो फ्रेंड्स, मसालों को भुनना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। जितने अच्छे से मसाले भुने रहेंगे उतना ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी sahjan ki sabji. अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक रफली चॉप किया हुआ टमाटर और साथ ही मैं डाल दे रही हूँ फ्राई किया हुआ आलू। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस का फ्लेम इस टाइम मीडियम रखेंगे। अब हम इनको दो मिनट तक भूनेंगे बार बार चलाते हुए। तो देखिए फ्रेंड, दो मिनट हो गए मुझे इनको भूनते हुए और आप देख सकते हैं सारी चीज़ें बिल्कुल अच्छे से भुन गए हैं। तो एक बार और इनको अच्छे से चला लेंगे, मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे पानी। तो मैं इसमें डाल रही हूँ डेढ़ कप पानी, लेकिन आप अपने हिसाब से पानी डाल सकते हैं जितना आपको ग्रेवी चाहिए, कम या ज़्यादा। और साथ ही में डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इनमें एक उबाल आने देंगे। अगर आपको ग्रेवी वाली सब्जी नहीं चाहिए तो आप इसमें आधा कप पानी डालिए और इस सब्जी को लो फ्लेम पर पकाइए। तो देखिए इसमें उबाल आ गया है। अब हम ढक करके इनको चार से पाँच मिनट तक पका लेंगे। तो चार से पाँच मिनट हो गए मुझे इनको पकाते हुए। एक बार इनको अच्छे से चला लेंगे, मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे फ्राई किया हुआ सहजन। अब इन सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और गैस का फ्लेम इस टाइम एकदम लो रखेंगे। अब हम लो फ्लेम पर सब्जी को ढक करके सात से आठ मिनट तक पकाएंगे। सात से आठ मिनट हो गए हैं, ढक्कन हटाएंगे। और ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी बहुत ही ज़्यादा super tasty super healthy sahjan ki sabji बन के रेडी है, एकदम आसान तरीके से। तो पहले हम आलू को चेक कर लेते हैं अच्छे से पके हैं कि नहीं। ये देखिए फ्रेंड्स, आलू पूरी तरह से मैश हो जा रहे हैं, इसका मतलब हमारे आलू बहुत ही अच्छे से पक चुके हैं। तो फ्रेंड्स देखिए ना, बहुत ही आसान तरीके से बहुत ही हेल्दी एंड टेस्टी हमारी sahjan ki sabji बन के रेडी है। ग्रेवी भी परफेक्ट है, थोड़ी सी ठंडी होगी तो ग्रेवी और गाढ़ी होगी। तो अब हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और गर्मा गर्म सर्व करेंगे। तो फ्रेंड्स, इस तरह से sahjan ki sabji प्लीज़ बनाइए, यकीन मानिए जिनको भी इस तरह से बना करके सर्व करेंगे सब तारीफ़ करेंगे और पूछेंगे कैसे बनाए हैं। बच्ची हो या बड़े, सबको बहुत ही पसंद आएगी और सब उंगलियां चाट चाट करके खाएंगे। तो फ्रेंड्स, रेसिपी को ट्राई करें, पसंद आए तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें।